Hello everyone, Kavya and Mumma vlog में आप सभी का स्वागत है। तो आज का ब्लॉग कुछ स्पेशल होने वाला है, आप सबको बता दूं तो मेरे बेटे ने एनुअल फंक्शन में स्कूल में Fancy Dress Competition में पार्टिसिपेट करने करना है, मतलब उसको। तो मैंने मार्केट में बहुत कुछ ढूंढा लेकिन कुछ मुझे मिल नहीं रहा था हनुमान बनाने के लिए। तो वो हनुमान बनने वाला है, मतलब हर कोई बच्चा कुछ ना कुछ बनने वाला है। तो मेरा बेटा जो है हनुमान बनने वाला है, क्योंकि उसको जो हनुमान चालीसा इस तरह का जो भी सब चीज़ें आती हैं, तो मैंने भी सोचा कि बनाएंगे तो अच्छा रहेगा। और उसको भगवान हनुमान या राम से बहुत ज़्यादा प्रेम है, इस तरह से घर में भी वो जय श्री राम ऐसे करता रहता है। तो बच्चों को ये सारे संस्कार तो हमें देने ही चाहिए। चलिए हम अलग दिशा में चले गए। तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ डीआईवाई हनुमान जी के जो भी कॉस्ट्यूम तो और जो भी रहेगा वो आप आगे देखिएगा। बाकी जैसे ये कमर पेटी मैं बना रही हूँ तो इस तरह की पेपर मार्केट में आप सबको मिल ही जाते हैं। तो पेपर और वो सब चीज़ें मैंने इस तरह से कटिंग कर करके बनाया। उसके बाद अब जो उनके ऊपर पटका, मतलब एक दुपट्टा मान लीजिए, ऐसे डालेंगे कंधे पर, तो वो मैं बना रही हूँ। और आप सबको पता ही है कि मेरे पास मशीन है नहीं, तो इस वजह से मैं मशीन से नहीं सिल पाई, सुई से ही मैंने इसको इस तरह से स्ट्रेच कर दिया है। तो आधा मीटर मैं कपड़ा ले आई थी, जिसको मैं कोई कटिंग वगैरह नहीं करूँगी। इस तरह से मैंने फोल्ड कर लिया है। उसके बाद इस तरह से ग्लू गन से मैंने लगा दी है लेस, क्योंकि ये कपड़ा बाद में मुझे किसी और यूज में आ जाए, क्योंकि भगवान की पोशाक वगैरह इसी कपड़े से बनती है। तो ये देखिए यहाँ पर पैरों में बांधने वाले, और ये देखिए जो एक तरह से कम कमर बंद और बाजू बंद हाथ के, तो मतलब पूरी जो भी कॉस्ट जो कॉस्ट्यूम के अलावा भगवान के होते हैं ना ज्वेलरी एक तरह से, तो वो मैंने बना ली है इस तरह से। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं बना रही हूँ पूंछ। तो सबसे ज़्यादा कठिन काम जो था वो था पूंछ बनाना। तो मेरे पास एक पतला सा एकदम तार था, उसको मैंने इस तरह से पेपर में पूरा रैप कर लिया है, क्योंकि पूंछ थोड़ी सी मोटी होती है। तो पेपर में रैप करने के बाद अब इसमें मैं लगा दूँगी इस तरह से, थोड़ा सा और रैप करूँगी क्योंकि मेरे को उसकी लेंथ थोड़ी सी कम लग रही थी, तो इस वजह से बस इस ऊन को इस तरह से खूब अच्छे से लपेटते चले जाएंगे, क्योंकि मेरे पास ना बहुत सारा कपड़ा नहीं था। इसमें आप ना न्यूज़पेपर की जगह कपड़ा भी लपेट सकते हैं, लेकिन मैंने तो न्यूज़पेपर ही लपेटा क्योंकि मेरे पास कपड़ा नहीं था। और पूंछ वगैरह जो भी है कहीं भी रेंट पे हमें नहीं मिल रही थी, जैसे बच्चों के कॉस्ट्यूम की दुकानें होती हैं उन पे, लेकिन हमें कहीं भी नहीं मिल रही थी। लेकिन मेरे बेटे को जो है हनुमान बनना ही बनना था। तो मेरे माइंड में आइडिया आया क्यों ना हम डीआईवाई कर लें, तो हम सब डीआईवाई करते ही रहते हैं। तो बस इसको भी मैंने इसी तरह से पूंछ को डीआईवाई किया। तो अभी आप आगे देखिए फिर मैंने क्या किया, मैंने पूंछ बनाने के लिए मेरे को यहाँ पर ब्राउन ऊन भी नहीं मिल रही थी, तो ब्लैक ऊन मुझे मिल गई थी।
पूंछ का जो लास्ट पार्ट होता है जहाँ पे बाल होते हैं वो तो बस एक ले लेंगे बॉक्स और बॉक्स की आप हाइट देखिएगा इसी तरह की होनी चाहिए। तो बस इसको इस तरह से वो लपेटते चले जाएँगे। उसके बाद जिस तरह से आपने देखा होगा कि हम पम पम या इस तरह से ये सब चीज़ें बनाते हैं, बस इसी तरह से बनाना है, लटकन जैसी बना लेनी है और बस उस तार के साथ में हमको उसको जोड़ देना है आपस में। तो लगभग ये भी देखिए रेडी ही हो गया है। तो हमारा जो आ, मतलब हनुमान जी का फुल जो तैयारी है वो लगभग हो ही गई है। तो ब्लॉग में पूरा बने रहे हैं, पूरा ब्लॉग को अच्छे से देखें, वीडियो को आपको हो सकता है जानकारी मिले, क्योंकि अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो स्कूल में प्रोग्राम करते ही हैं तो कुछ ना कुछ हमें रोल प्ले बच्चों को मिल ही जाता है। तो इस तरह से आप भी बना सकते हैं। ये देखिए पूंछ हमारी बन गई है। इसको अब, अब इसको बुलन को अच्छे से पूरा करके फिर हम इसकी कर देंगे कटिंग। तो बराबर देखिए अच्छे से इस तरह कॉम की सहायता से आप इसको बिल्कुल अच्छे से बराबर कर सकते हैं। फिर इसकी कर देते हैं हम कटिंग। तो ये और भी अच्छी मतलब जो एक बाल होते हैं ना, बालों का लुक वो हम देने वाले हैं। तो देख सकते हैं सब कुछ इस तरह से मैंने घर पर ही तैयार कर लिया है और कोई भी इसमें बहुत ज़्यादा पैसे नहीं लगे। तो बस यहाँ पर देखिए ले लिया है मैंने इस तरह से येलो कलर का कपड़ा और उसको लंबे लंबी पूरा कट करके इस तरह से पूरी बना लिया है और बस ग्लू की सहायता से इस तरह से इसको अच्छे से खूब हम चिपकाते चले जाएँगे। तो हमारी जो पूंछ है वो भी बहुत ही सुंदर और अच्छी बन करके तैयार हो जाएगी। तो कहते हैं ना कि जहाँ चाह है वहाँ राह है और मुझे आज बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। अपने बेटे को मैंने हनुमान बनाया और मेरी जो मेहनत है ना वो रंग लाई भी, इसको बहुत ही अच्छा मतलब मिला, वहाँ पे सील्ड भी मिली इसको और इसकी जो रैंक आई है ना वो आपको अगले वीडियो में पता चलेगी कि जैसे बच्चों को भी ना स्कूल में भी पोजीशन आती है फर्स्ट सेकंड थर्ड या जो कुछ भी है, तो वो मैं आपको अभी नहीं बताऊंगी, वो थोड़ा सा सीक्रेट है, तो प्लीज़ इसके लिए आपको अगला वीडियो देखना होगा तब आपको पता चलेगा। तो फ़िलहाल तो यहाँ पर हमारे बेटे की हो रही है तैयारी, तो तैयारी लगभग कंप्लीट हो चुकी है। तो देखिए यहाँ पर बन गई है पूंछ और कितनी ज़्यादा सुंदर बन गई है। और इसको ना जो भी हम लंगोट जैसा बेटे को अपने पहनाएंगे ना उसके साथ इसको हम खूब अच्छे से लगा देंगे। और मैं ना इसको पिन से बिल्कुल भी नहीं लगाने वाली हूँ, मैं सुई धागा से इसको पूरे उसके लंगोट में अच्छे से सील दूंगी ताकि क्या है वो बिल्कुल भी निकले नहीं और उसको कोई प्रॉब्लम भी ना हो। तो देखिए इस तरह से मैंने घर पर हल्का सा उसको तैयार किया था। तो घर पर थोड़ी सी प्रैक्टिस करने के बाद फिर हम आ गए हैं देखिए स्कूल में लेकर के बेटे को अपने पूरा एकदम फर्स्ट क्लास तैयार हो चुका है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगला वीडियो भी आप देखें ताकि आपको थोड़ी सी और सहायता मिले और ये भी पता चले कि हमारा बेटा किस रैंक पर आया है।
पुत्र महावीर के बजरंगी कुमति के संगी कंचन केश कान कुंडल।
तो आप सबने देखा ही है हमारे बेटे ने कितनी ही अच्छी परफॉर्मेंस दी है। तो अगर थोड़ा सा आप भी आपको हमारे बेटे की परफॉर्मेंस अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल में न्यू आए तो सब्सक्राइब भी करें और अगले वीडियो को ज़रूर देखें। फिर मिलेंगे आपसे।